हेलो दोस्तों, welcome to our channel Aj Medicines. मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो लेके आ चुका हूं। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है vitamin c ke fayde. Vitamin c ke fayde आज मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो अगर आप लोग इस चैनल पे नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो को कर लो लाइक, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा मेडिसिन से रिलेटिव जानकारी इस चैनल पे लेके आता हूँ। तो बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो आप तक नोटिफिकेशन थ्रू जल्द पहुँच जाए। तो चलिए हम वीडियो को अब शुरू करते हैं। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा vitamin c के आठ फ़ायदे जो कि बहुत ही बेहतरीन है। पहला फ़ायदा यह है दोस्तों, जिन लोगों को स्किन से रिलेटिव प्रॉब्लम होती है उसमें बहुत ही फ़ायदा करता है, क्योंकि इसमें कोलेजन होता है vitamin c के अंदर, जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगर किसी के स्किन पे झाइयाँ हैं, झुर्रियाँ हैं या दाग धब्बे हों, उसको ये मिटाता है। साथ साथ मैं आपको बता दूं, स्किन को बहुत ही लचीला बनाता है, स्मूथली बनाता है। तो ये स्किन में इसके फ़ायदे हो गए। दूसरा नंबर, बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। जिन लोगों को डैंड्रफ या बालों में पपड़ी जैसी शिकायत देखने को मिलती है तो वो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही फ़ायदा होता है, क्योंकि बालों में रूखापन ये ख़त्म करता है और इसका कारण यही होता है vitamin c की कमी की वजह से हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो ये इसे भी बहुत अच्छी तरीके से ठीक करता है। आपके बालों के लिए ये बहुत ही अच्छा साबित होता है। नंबर तीन, सूरज की किरणों से ये बचाता है। मैं आपको बता दूं, इसमें एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। इससे ये होता है कि हमारे शरीर पे जो धूप पड़ती है उसका असर कम हो जाता है। साथ साथ ये जो दिल के मरीज होते हैं, हृदय रोगी होते हैं, उनके लिए भी बहुत अच्छा होता है, क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट शरीर के लिए और हार्ट के लिए हमारे बहुत ही बढ़िया होता है। नंबर चार, ये vitamin c की कमी को दूर करता है शरीर से। और मैं आपको बता दूं, जो लोग अस्थमा के पेशेंट होते हैं उनको भी इसका बहुत फ़ायदा मिलता है, क्योंकि जो अस्थमा का कारण होता है हिस्टामाइन, उसको ये धीरे धीरे कम करता है। तो इससे क्या होता है कि अस्थमा के पेशेंट को भी बहुत फ़ायदा होता है। नंबर पाँच, किसी भी प्रकार का घाव हो शरीर में उसको ये भरता है, क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं, vitamin c बहुत ही बेहतरीन एक हीलर भी है जो कि घाव को सुखाने में मदद करता है। नंबर छः, बहुत कंडीशन में ये बहुत अच्छा फ़ायदा करता है एलर्जी के अंदर भी। मैं आपको बता दूं, जिन लोगों को एलर्जी की प्रॉब्लम होती है, स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है ये। नंबर सात, रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाता है, इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है। आप लोगों ने काफ़ी देखा होगा, जो बॉडी बिल्डर होते हैं, जो जिम वगैरह करते हैं, वो लोग vitamin c का बहुत ही भरपूर फ़ायदा उठाते हैं। तो ये जो होता है इम्यूनिटी सिस्टम को भी मजबूत करता है। तो आप लोग भी इसका यूज़ करके फ़ायदा उठा सकते हैं। नंबर आठ, vitamin c हमारे शरीर में जो तनाव और चिड़चिड़ापन होता है उसे भी ये कम करता है। मानसिक रूप से जो प्रॉब्लम आती है उसे भी ये ठीक करता है। बहुत ही फ़ायदेमंद होता है इसके अंदर भी ये। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप vitamin c के साइड इफ़ेक्ट, यूज़ वगैरह जानना चाहते हो तो आप आई बटन पे चले जाइए, आप वहां पे इस वीडियो को देखिए, उसमें आपको साइड इफ़ेक्ट और यूज़ दोनों मिल जाएगा। तो आज के लिए वीडियो इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई जानकारी के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.